हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम संदीप खरे है और आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे कक्षा ग्यारहवीं की रसायन विज्ञान और इसमें हम लोग NCERT के प्रश्नों को हल करेंगे जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आप चाहें तो मेरी तरह ऐसे नोट्स बना सकते हैं। नोट्स बनाने का फ़ायदा ये होता है कि जब आप रिवीजन करेंगे तो सभी प्रश्नों को कैसे किया था उनको आप अच्छे से दोहरा सकते हैं, यानी कि रिवीजन करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी अगर आप नोट्स बना लेंगे। और ऊपर ऊपर समझने से कुछ नहीं होगा क्योंकि ये NCERT के प्रश्न हैं तो इनको गहराई से ही समझना होता है। तो चलिए अध्याय एक जो जिसका नाम है रसायन विज्ञान की कुछ मूलभूत अवधारणाएँ, इसका हम प्रश्न क्रमांक एक यहाँ पे करने वाले हैं और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तिमाही, छमाही और यहाँ तक कि फाइनल एग्ज़ाम में भी पूछा जाता है और आप पिछले पेपर उठा के देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसको हम थ्री स्टार की श्रेणी में रखते हैं और इसको हल करते हैं। इसमें दिया गया है निम्नलिखित के लिए आणविक द्रव्यमान का परिकलन कीजिए। यहाँ पे तीन यौगिक हमें दिए गए हैं और इनमें हमें क्या करना है कि आणविक द्रव्यमान निकालना है। आणविक द्रव्यमान का दूसरा नाम होता है मोलर द्रव्यमान। तो अगर आपको मोलर द्रव्यमान भी अगर परीक्षा में लिखा आता है तो भी आप ये इसी तरीके से करेंगे जैसे कि मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ, ठीक है। तो इसके लिए हम पहला हल करते हैं। पहला जो है वो हमें दिया गया है एच टू ओ। तो इसको कैसे सॉल्व करना है, तो सबसे पहले हमें एक से बीस तक तक के जितने भी तत्व होते हैं उनके परमाणु क्रमांक पता होने चाहिए। जैसे ये एच टू ओ है तो इसका हमें आणविक द्रव्यमान निकालना है। तो कैसे लिखोगे एग्जाम में, एक एक करके सभी स्टेप मैं आपको बताता हूँ, बस आपको ध्यान से देखना है। जैसे यहाँ पे एच टू लिखा है तो यहाँ पे कोई भी जैसे हाइड्रोजन परमाणु है और ऑक्सीजन परमाणु है, लेकिन यहाँ पे ये संख्या लिखी है तो जो भी संख्या यहाँ पे नीचे लिखी होती है उसको सबसे पहले हम लिखेंगे आगे। जैसे हमने इसको हम आणविक द्रव्यमान निकाल रहे हैं तो पहले तो हमने लिख दिया यही ज्यों कहते हूँ एच टू ओ। इसके बाद जो ये संख्या है इसको सामने लिखते हैं और फिर जो परमाणु है उसका भार लिखते हैं। जैसे यहाँ पे H है तो हम ब्रैकेट में लिखेंगे हाइड्रोजन का भार, यानी कि H का भार, इस तरीके से। इसके बाद हम जब दूसरा तत्व शुरू करते हैं तो बीच में एक प्लस का साइन बना लेते हैं। ये देखिए हाइड्रोजन के बाद दूसरा तत्व कौन सा है, ऑक्सीजन। लेकिन ऑक्सीजन के यहाँ पे कोई भी संख्या नहीं लिखी है तो हम ऐसे ही ब्रैकेट में लिखेंगे फिर O का भार, इस तरीके से O का भार। अब इनके हम भार रखेंगे तो भार कैसे निकालते हैं, देखिए दो ज्यों का त्यों। हाइड्रोजन का भार कितना होता है, एक होता है। परमाणु क्रमांक भी इसका एक और भार भी इसका एक, इसको याद रखना है। बाकी सभी तत्वों में क्या होता है कि उनके परमाणु क्रमांक में यदि दो का गुणा कर दें तो वो भार बन जाता है। जैसे ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ, तो आठ में दो का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सोलह।
तो दो एकम दो प्लस सोलह, सोलह और दो कितने हो गए? अठारह। तो एच टू ओ के एक मोल का द्रव्यमान कितना हुआ? अठारह ग्राम, और यही इसका आणविक द्रव्यमान यानी इतने अणु का द्रव्यमान कितना हुआ? अठारह ग्राम। तो ये पहला सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद हम दूसरा देखें, दूसरा क्या है? दूसरा है सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसको कैसे लिखेंगे? बिल्कुल वैसे ही इसको हल करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सी ओ टू ज्यों का त्यों लिखेंगे। अब इसके बाद सी, सी में कोई संख्या है क्या? आंसर है नहीं, सी अकेला लिखा है तो हम यहाँ पे लिखेंगे सी का भार, इस तरीके से सी का भार प्लस, फिर यहाँ पे कितना लिखा है? दो, तो ये संख्या है, संख्या हमेशा आगे लिखते हैं ब्रैकेट के, ये आगे लिख गई। इसके बाद हमने ब्रैकेट लगाया और यहाँ पे दूसरा तत्व जब शुरू होता है तो हमने प्लस लगा लिया। इसके बाद सी, सी क्या है? कार्बन, तो यहाँ पे लिखेंगे सी का, सॉरी ओ है यहाँ पे दूसरा तत्व, तो ओ का भार, यहाँ पे ओ का भार लिख लिया। इसके बाद सी का भार, कार्बन जो है इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? छः, तो छः के दोगुने कितने हो गए? बारह, तो यहाँ पे बारह होगा। यहाँ पे दो ज्यों का त्यों। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? अभी हमने देखा परमाणु क्रमांक आठ होता है, तो आठ में दो का गुणा करें तो कितना आएगा? सोलह, तो यहाँ पे कितना लिख दिया? सोलह, तो यहाँ पे बारह ज्यों का त्यों और सोलह दूनी बत्तीस, तो बत्तीस और बारह इसको जब हम जोड़ेंगे तो दो और दो चार और तीन और एक चार, तो चवालीस ग्राम, यानी कि सी ओ टू के एक मोल का भार कितना होता है? चवालीस ग्राम। इसके बाद हम थर्ड करेंगे। थर्ड क्या है हमारा? थर्ड है सी एच फोर, कितना है? सी एच फोर। तो इसकी जब हम गणना करेंगे सी एच फोर की, तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? सी एच फोर ज्यों का त्यों सी एच फोर। इसके बाद सी में कोई संख्या नहीं है ना, तो इसे आगे लिखने की ज़रूरत नहीं है, सी बस लिखेंगे सी का भार, फिर सी का भार। इसके बाद दूसरा जो तत्व शुरू होता है वो कौन सा है? हाइड्रोजन। तो दूसरा तत्व जब शुरू होता है तो बीच में प्लस का साइन बनाते हैं। इसके बाद यहाँ पे संख्या लिखी है ना चार, तो चार को आगे करेंगे और हाइड्रोजन का भार कोष्टक में लिखेंगे एच का भार। कोष्टक बनाना वहाँ ज़रूरी होता है जहाँ पे संख्या लिखी हो, तो और स्पष्ट हो जाता है क्योंकि उस संख्या का उसके भार में गुणा होता है। सी का भार, सी का परमाणु क्रमांक कितना होता है? छः, तो छः का दुगना कितना हुआ? बारह ग्राम। प्लस यहाँ पे देखिए चार ज्यों का त्यों, हाइड्रोजन का भार तो एक ही होता है, इसमें दुगना नहीं करना होता है। हाइड्रोजन का जितना परमाणु क्रमांक है उतना ही परमाणु भार है, तो यहाँ पे एक ही रखेंगे। तो क्या होगा? बारह ग्राम प्लस चार एकम चार ग्राम, तो टोटल कितना हो गया? बारह और दो कितना हुआ यहाँ पे बताइए? बारह और चार सोलह ग्राम, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ जाएगा सोलह ग्राम। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है सॉल्व होता है। बस आपको परमाणु क्रमांक में परमाणु भार का गुणा करना है, आप इसे नोट कर सकते हैं, ये देखिए। इसके बाद हम लोग दूसरा क्वेश्चन करेंगे। Thank you.